Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhu Welcome to my kitchen, मैं हूँ Chef Hafsa और आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही delicious ही chicken egg sandwich की recipe लेके आई हूँ यह sandwich हम bakery style बना के तरह हार करेंगे और यह बहुत ही delicious बनके ready होगा दिखने में जितना tasty लग रहा, खाने में उसे कई जादा मज़ेदार है तो मैं आप लोगों को यह step by step बनाना सिखाऊंगे, आई यह इसको बनाना स्टार्ट करते है सबसे पहले हमें चाहिए 4 अंडे लेकिन अंडो को ना हमें अच्छी तरह से boil कर लेना है तो उबले हुए गरम अंडो को हम इस तरह से पानी में अट कर लेंगे इसको हलका से ठंडा होने देंगे उसके बाद अंडे के चिलके उतार लेंगे तो यहाँ पर मैंने 4 अंडो के चिलके जो है वो उतार लिये है अब हमें क्या करना है अंडू को इस तरह से स्लाइस में कट कर लेना है और स्लाइस में कट कर लेने के बाद इसको एक बरतन में रख लेना है इसको अभी हम एक तरफ रख देंगे अब हमें चाहिए बोलने है इस चिकन तकरीबन वन कप इसमें एट कर लेंगे 1.5 टीज़्पून सॉल्ट, 1.2 टीज़्पून कश्मीरिय लाल मिर्च, 1.5 टीज़्पून गार्लिक पाउडर, 1.4 टीज़्पून हल्दी पाउडर, 1 टीज़्पून वाइट विनेगर, 1 टेबल स्पून ओईल और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर ल इसको हमें एक दिया धा देख देने अब हमें एक बूल रखेंगे और इसमेड कट लेगे एक अंडा, ओन फॉर्थ कप मिल्क, तू तेबल पून शोगर, फ़ टीसपून सॉल्ट, वन टेबल पून ओयल और स्कौचिता से मिक्स कर लेंगे, अब हम इसमेट कर लेंगे दो कप मैदा, वन टी स्पून इंस्टेंट ड्राइ यीस्ट और इसको अचीता से मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें थोरा थोरा नीम करम दूद एट करते हुए अच्छे से एक सौफ सा आठा गून के तयार कर लेंगे तो जी यहाँ पर मैंने एक सौफ सा आठा गून लिया है अब हम इसमेट कर लेंगे वन टीबल स्पून बटर यानि के मखन और अच्छे से मखन को आठे में गून लेंगे तो जी मखन को भी आठे में अच्छी तार से गून लिया है यहाँ पर हमाया आठा विल्कुल तयार है अब हम आठे को काउंटे पर पांच से दस मिनट के लिए अच्छी तार से गून लेंगे इस तरह से स्ट्रेच करते हुए इस तरह करने से आठे में ग्लूटेन एक्टिवेट होगा खिचाओ पैदा होगा और सेंविच जो है वो बहुत बैतरीन बनके रेडी होगा तो जी यहाँ पर मैंने आठे को तकरीबन 10 मिनट के लिए काउंटे पर जिदा से गून लिया है आठे एकदम सौफ्ट है देखे अब हम एक बोल को आइल की मदद से ग्रीस कर लेंगे इसमें डू को रखेंगे और इसको कवर करके डू को रेस देंगे तकरीबन आदे घंटे का तकरीबन 10 मिन ओ चुका है दो जोय वो राइस हो चुकी है अब हम इसको इस तरह से पंच कर लेंगे काउंटे पर फोग सा मैदा डस्ट कर लेंगे इसके उपर भी मैदा डस्ट कर लेंगे और अब हम एक रोलिंग पेन की मदद से इसको अची तरह से बेल लेंगे तो जी यहाँ पर एकदम पतला सा डोग को बेल लेना है इस तरह से अब हम इसके उपर इस तरह से ब्रेड रखेंगे इसके उपर एड़ कर लेंगे चिली गार्लिक सास एक तरफ और ब्रेड के दूसरी तरफ में उनीज एड़ कर लेंगे और फिर इस तरह से को अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे अब हम इसके उपर एड़ कर लेंगे चिकन के चंग्स साथी इस पर रखेंगे बॉयल्ट एग्स मौजरिला चीज रखेंगे इसके उपर दूसरी ब्रेड से इसको कवर कर लेंगे अब हम ब्रेड डो जो हमने बेली थी उसको इस तरह से कट कर लेंगे और ब्रेड के पीस को अच्छी तरह से डो में रैप कर लेंगे साथ से भी इसको पुश कर लेना है एक चॉप स्टिक की मतलब से इसको इस तरह से प्रेस करेंगे ताकि इस स्टिक हो जाए और फिर पीज़ा कटे की मदद से एक्स्ट्रा डो को कट कर लेंगे तो जी ब्रेड का पीस इस तरह अच्छे से डो में ना बिलकुल कवर्ड होना चाहिए अब में एक बीकिंग ट्रे को अच्छी तरह से ओल में ग्रीस कर लेंगे इसके उपर हम सैंविच के पीसिस रखेंगे इसके उपर हम एट कर लेंगे हलका से चिली गार्लिक सॉस और इसको अच्छी तरह से प्रेट कर लेंगे फिर इसके उपर आट कर लेंगे तो आसा मॉच्रीला चीज कैपसिकम को रिंग में कट करके इस तार से रख देंगे इसके उपर बॉइल ड्याग रखेंगे तोमाटो का स्लाइश रखेंगे अनियन का भी slice रखेंगे और इसको अच्छी तार से mozzarella cheese में cover कर लेंगे और अब हम इसको bake कर लेंगे तो हम इसको bake कर लेंगे 180 पे 25-30 मिनट्स के लिए इंशालला हमाय जो sandwich है वो अच्छी तार से रेडी हो जाएगा तो जिए हमाय जो sandwich है वो बहुत ही बैस्ता ऐसे bake हो चुका है गर्म गर्म sandwich पे हम इस तार से हलका सा melted butter लगा देंगे अब हम इस बहुत ही delicious से sandwich को cut कर लेंगे तो इस sandwich जितना दिखने में tasty लग रहा खाने में उसे कई ज्यादा मज़ेदार है आपको इस sandwich खाके लिटरिली मज़ा आ जाएगा बोगत ही amazing flavor होता है तो अगर आपको इस बहुत ही delicious से चिकन एक सैंविच के रेसिपी पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक केजिएगा YouTube चानल को ज़रूर से subscribe कर लेजिएगा मिलते है नेक्स रेसिपी में इंशाला Allah हाफिज आप लोगों के लिए बहुत ही delicious है Korean breakfast sandwich की रेसिपी लेके आए हूँ ये बहुत ही yummy बन के ready होता है तो आई इसको बनाना स्टार्ट करते है सबसे पहले हम एक bowl मैट करेंगे half cup cabbage यानिके गोबी पत्ता गोबी गोबी को हमें simple बार एक काट लेना है साथी इसमेट करेंगे half cup गाजर यानिके carrot और गाजर को भी बार एक काट लेना है अब हम गोबी और गाजर को हाथों से अची तरह से mix कर लेंगे इस तरह तो इससे क्या होगा कि इस तरह थोड़ी soft सा हो जाएगा अब हम इसमेट करेंगे two eggs यानिके दू अंडे breakfast sandwich ये तो अंडा तो जाए गई साथी समेट करेंगे one four tea spoon salt यानिके नमक one four tea spoon black pepper powder और सब को अचीता से mix कर लेंगे तो ये अचीता से mix हो चुका है बहुत ही simple recipe है लेकिन बहुत ही delicious बनती है अब हम एक flat non-stick pan पे इस तरह से एक square mold रखेंगे अगे mold ना हो तो जस्ट ऐसी simple अंडा बना लें shape जो हो square नहीं आएगी लेकिन उसके बगह भी बन जाएगा सबसे पहले मैट करेंगे butter यानि की मक्षन और जब मक्षन melt हो जाएगा तो हम इसमें अंडे का half mixture एट करेंगे और फिर इसको इससाथ हुआ set करेंगे low flame पर mixture को थोया cook होने देंगे और जो बंडा पक जाएगा तो पर mold को हटा लेंगे तो proper square shape में हमारे पास एजू cook tag वो आजाएगा इसको flip कर लेंगे दूसी तफ से भी पका लेंगे अब हम इसके उपर sprinkle करेंगे कास्टर शुगर यान के बारी चीनी इससे काफी अच्छा flavor आजाएगा लेकिन यह optionally अगर आप चीनी ना हट करना चाहे तो मत आट करें लेकिन इससे अच्छा flavor आएगा फिरम इसके उपर आट करेंगे तो आट पैटी रेडी हो चाहेगी अब देखें इसी तरीके से हम दूसरा भी पका लेंगे मोल्ड को हटा के इससा अंडे को फिल्प करेंगे इसके उपर चीज जो है वो ग्रीट करके अट कर लेंगे तो दूसरी एक पैटी जो है वो सैंड्विश के लिए पको रेडी है अब मैं ग्रिल पैन पैट करेंगे बटर जब बटर मेल्ट हो जाएगा तो हम इस पर दो ब्रेट के स्लाइश रखेंगे अच्छी तरह आज इसको टोस्ट कर लेंगे एक तरह से जब यह अच्छी तरह टोस्ट हो जाएगा तो इसकी साट चेंज करके दूसरी तरह से भी कर लेंगे टोस्ट इसके उपर हम टोमाटो केचप एट कर लेंगे और एग पैटी जो हमने बनाई थी वो रखेंगे अब दो और ब्रेट जो इसको हम टोस्ट कर लेंगे और इस पर भी केचप लगा लेंगे आप चाहे तो मस्टर्ड पेस्ट और मैयोनीज भी एट कर सकते हैं तुझी तयार है हमारे बहुत ही डिलिशिस सा कोरियन ब्रेक्फिस सेंविच इसमें जो कैबच ये हूँ आइक के साथ बहुत ही अमेजिंग लगी की तो अगर आपको रेसिपी पसंदाई वीडियो को लाइक कीजिएगा यूट्यूब चैनल को जरू से सब्सक्राइब कर लीजिएगा मिलते हैं नेक्स रेसिपी में इंशालला अल्ला हाफिज बिसमिल्लाररा Самयर्ष में अल्लेकुम दोस्टों कैसे आप लोग आज मैं आप लूगों के लिए ऐक मजिदार सी क्लब सैन्विच इसकी रेसिपी लेकी आएं हूँ क्लब सैन्विच तो हर कूई बनाता है लेकिन आज में आप लोगों को अपने स्टाइल में बनाना सिखाऊंगी और यह बहुत ही डिलिशिस बनता है तो आई यह इसको बनाना स्टार्ट करते है सबसे पहले हैं मैरिनेट करेंगे चिकन इसमें मसाले एट करेंगे तो सबसे पहले 1-4 teaspoon काली मिर्च पावडर 1-2 teaspoon pink salt 1 teaspoon paprika पावडर 1 teaspoon garlic powder 1 teaspoon red chili powder 1-4 teaspoon हम यह पे ड्राई थाइम एट करेंगे साथ में हम यह पे अदर लीमून इचोर्किया एट करेंगे अगर lemon ना हो तो simple white vinegar add कर लें साथ ही smat करेंगे 1 teaspoon mustard paste और इस सब को अच्छे से mix कर लेंगे chicken breast को simple मैंने half mess नहीं से cut कर लिया था तो यह अच्छे से mix हो चुका है इसको हम को एक सा 15 minute marinate कर लेंगे 15 minute के बाद हम grill pan pad करेंगे oil और अच्छे से pan को गर्म कर लेंगे फिर इस पर हम chicken को इसतार रखेंगे chicken को हम simple medium flame पर 5 minute के लिए पका लेंगे और 5 minute के बाद हम इसकी साथ चेंज करेंगे chicken breast को हमने half में cut कर लिया था ना तो इससे ही बहुत जल्दी को को जाएगा तो यहां पर chicken जो है वह बहुत अच्छी से को को गई है इसको हम निकाल लेंगे अब हम एक बोल मेट करेंगे तीन अंडे साथ ही इसमें थोड़ से पिंक साल्डेट करेंगे थोड़ से काली मेंच पाउडर स्पिंकिल करेंगे इसको अच्छे से मिक्स करेंगे तो यह अच्छे से मिक्स हो गया है अब सिंपल हम एक पैन में ओयलेट करेंगे, और इसे पैन को अच्छे से ग्रीस करेंगे, पैन जब थोड़ा गर्म होजएगा तो हम इसमें एक मिक्स्ट्राइट करेंगे, थोड़ा साथ करेंगे, सारा नहीं एट करेंगे, और इस तरह से इसको हम पकालेंगे, इस तरह से हमें प साइज को इसरे कट कर लिए इस ते हम कुछ बीत कर लिया सब्सक्टार कर लिया इसको मैं से कुमे कर से नियने zile एट कर लेंगे, इस पर रखेंगे और रखेंगे, ब्रेट को हलका सा बस टोस्ट करने है, हमें क्रिस्पी नी करना है, एक सेंविच बनाने के लिए हमें चार ब्रेट चाहिए है, तो दोनों तरफ से इसको हलका सा टोस्ट कर लेंगे और इसी तरही की से हम तमाम ब्रेट को कर अब इसका जो सॉस होता है बहुत ही बेसिक होता है हम एक बोल मैट करेंगे मयोनीस तक रीबन 1-2 cup और साथ ही हम इसमें 1 teaspoon mustard paste आट करेंगे इसको mix कर लेंगे बस यह बिल्कुल basic सा सॉस होता है क्लब सेंविच का जो दिखने में margarine यह बटर जासे लगता है लेकिन खाने में बहुत ही डिलिशिस होता है अब जो हमने चिकन तैयार की थी ना उसको हम इस तरह देखें स्टाइस में कट कर लेंगे knife को थोड़ से टेयार करके बहुत ही हाथियाच से fingers को बचाते हुए तो simple इस तरह से चिकन को कट करके एक दफ रख देना है अब हम टोस्ट की हुई एक bread रखेंगे इसपर अच्छे से sauce लगा देंगे इसपर खरेंगे chicken, यह chicken बहुत दिलिशिस लगती है sandwich में साथ ही हम इसपर खरेंगे bread का दूसरा slice और इसपर भी अच्छे से sauce पर खरेंगे इसपर हम salad leaves रखेंगे, यहां पर मिसलाथ पता रखे हुए हम यहां पर आइसबर्ग्स भी उस कर सकते हैं जो भी अवेले बिलो इसके उपर हम चीज रखेंगे जो भी चीज आपको पसंदो गो एट कर लें टिमाटर की स्लाइस रखेंगे और साथ में खेरा इसके उपर हम एक और टूस्टेड ब्रड रखेंगे और इस तरह सिंपल सैंविच को कट कर लेंगे यहां पर शार्प होनाँ ज चाहिए, तो बहुत ही असानी के साथ सेंविच je अधिञा हूच हो जाएगा वरनाा आप इसमें स्कीवर्स हैट करकी कट कर सकते हैं और इस तरह सिंपल कट कर लें चाहिए तू और हाफ में कट कर लें ये देखे, ये बहुत दिलिएस हमाया सेंविच पिल को रेदी है, खान टी हम होता है इसके साथ हम घर्म घर्म थोबर फ्रेंच फ्रेंच फ्रेस बना लेते हैं तो अगरुम तयार है, गर्म घर्म फ्रेस बीजब के साथ इसकू सिर्फ करेंगे विल्कुल इसी तरही किसम इसको रेस्टराउन पे बना के तैयार करती थी बस टर्की बेके नेट होता था वो मेंने नहीं किया है क्योंकि वह हमाई पास होता नहीं है लेकिन ये बहुत ही डिलिशिस सैंविच होता है Welcome to my kitchen मैं हूँ Chef Hafsa और आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही डिलिशिस सैंविच की रेसिपी लेके आई हूँ ये सैंविच काफी डिफरेंट तरही किसे बनके रेडी होता है लेकिन खाने में बहुत ही मज़िदार होता है हम इसको किसी बन डिश पार्टी के लिए बना के तरह यार कर सकते हैं जो भी है सैंविच खाएगा वो आपका फैन हो जाएगा ये इतने मज़िदार होता है तो रेसिपी का कोई भी पार्ट में इसमत कीचेगा आईए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम एक पानी उबालने वाली पतीली में रखेंगे चार आलू साथी इसमें अट करेंगे चार अंडे इसमें अट करेंगे पानी पानी में मैट करेंगे नमक, इसमें उबाल आने देंगे और अब हम अंडा और आलू को उबलने के लिए छोड़ देंगे 10 मिनट के बाद अंडे जोए वो अच्छे से बॉल हो जाएंगे तो हम अंडे निकाल लेंगे आलू को अभी उबलने में 10-15 मिनट और लगेंगे तो अंडो को हम एट करेंगे इस तरह पानी में और अंडे के छिल के उतार लेंगे तो क्यूंकि हमने पानी में नमक एट किया तो बहुत ही असानी के साथ अंडे के छिल के उतार जाएंगे अंडे के उतार के हम इसको एट करेंगे एक बोल में अब हम इसको इस तरह मेश कर लेंगे अंडे को चंकी ही रखना है हर अंडे को बस एक बार मेश करना है इस तरह हाँ अब आलू जो ये वो भी उबल गए है इसको हम एट करेंगे पानी में और इसके चलके भी उतार लेंगे इस तरहाँ आलू की चलके उतार के हम अट करेंगे इसको एक बोल में और गरमगरम आलू को हम मेश कर लेंगे एक मेशर की मदद से आलू को भी हलका चंकी रखेंगे बहुत ज़्यादा मेश नहीं करेंगे तो आलू अच्छी तरह से मेश हो चुके हैं इसमें हम मैट करेंगे मेश किये हुए अंडे साथ ही हम कुछ मिनी चिकन सॉसेज़िस को इस तरह से कट कर लेंगे डाइगनल ये सैंविचेस में बहुत ही अच्छे लगेंगे ये चिकन चीज सॉसेज़िस हैं ज़स सिंपल इस तरह से कट कर लेंगे तो सॉसेज़िस को मैंने कट कर लिया है इसको भी हम एट करेंगे बोल में साथ ही हम एक हरी प्यास को कट करके इस तरह हां एट कर लेंगे सिंपल हरी प्यास को चॉप करके इसमें एट कर लें साथ ही इसमें एट करेंगे हाफ कप सुईट कॉर्न हाफ कप मेयो टू टेबल स्पून टॉमेटो केचप, वन टी स्पून ब्लैक पेपर पाउडर, थ्री फॉर टी स्पून सॉल्ट, वन टी स्पून चिकन पाउडर फ्लेवर के लिए, इस सब को मचीता से मिक्स कर लेंगे, यह सैंवेच जो है वो कोरियर की स्ट्रीट फूट में बहुत ज़दा फेमिस है, और खाने में बहुत ही टेस्टी होता है, तो डिलिशिस सी सैंवेच की फिलिंग जो है वो मिक्स हो गई है, अब मैं एक ब्रेड रखेंगे, इसमें एट करेंगे हम सैंवेच की फिलिंग, फिलिंग को स्टासी सेट कर लेंगे, दर्म्यान ने थोरी सी जगा बना लेंगे, और इसमें एट करेंगे हम मोर्ट्रिलर चीज, इसके उपर थोरी से फिलिंग और रखेंगे, दूसरी ब्रेड से इसको अची तरह से कवर कर लेंगे, और इस तरह से हमें सैंवेच को बन कर लेना है, अब एक बिदाव चीज बना लेते हैं, चीज के बगए भी ये सैंवेच बहात ही अच्छा लगेगा, तो सिंपल हम ब्रेड पिस्टार से फिलिंग एट करेंगे, फिलिंग को सेट कर लेंगे, दूसरी ब्रेड से इसको कवर कर लेंगे, और इस तरह से सैंवेच बना लेना है, अब एक बोल मेट करेंगे एक अंडा, साथ ही इसमेट करेंगे हाफ कप दूद, चुटकी भर नामक ब्रेट को हमें संदे वाले मिक्स्ट्रे में डिप करेंगे साइडों पर अच्छे से इस तरह ऐसे लगा लेना है और फिर हम ब्रेट को एड़ करेंगे ब्रेट क्रम्स में और बिल्कुल अच्छी ताहाँ से इसको कोट कर लेंगे ब्रेट क्रम्स में यह बहुत ही इंपॉर्टनिन स्टेप है कई से भी जगह खाली नहीं होनी चाहिए और इस स्टेप को प्रॉपर करने की वज़े से हमा जो सेंविश व बिल्कुल भी औरली नहीं बनेगा तो बहुत ही अच्छी से हमें इस पर ब्रेट क्रम्स लगाने है सेंविश को मैट करेंगे गर्म गर्म और में और इसको डीप फ्राय कर लेंगे अच्छी से देखे इसको एकदम क्रिस्पी होने तक फ्रायर कर लेना है साथी अगर आप चैनल पर नूब है और अब इतकर आप नेinklesब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब की बटन पर क्लिक करके सब्सक्रायर कर सकते हैं यह बिलको free है, और से जादर से जादर recipes में आप लोगों के साथ share कर पाऊंगी तो जी sandwich बहुत ही बहतरीन सा fry हो गया है बहुत ही बहुत ही अच्छे से crispy हो गया है बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही लग है इसको में रखेंगी एक चछने पे ताकि जो भी extra oil है वो drain हो जाए अब देखें हम इसको काम oil में भी frank pen में भी इसता है fry कर सकते है sandwich को add करें एक तरफ से इसको color आने दें और पर side change करके दूसरी तरफ से fry कर लें बस दून तरफ से अच्छे से crispy होने देना है तो देखें काम oil में भी इसता है बहुत ही अच्छे से sandwich fry हो जाएगा इसको हम रखेंगे चन्ने पर ताकि एक्स्टा ओयल जो हो drain हो जाए तो जी बहुत ही delicious सा हमाया sandwich बिलकुर ready है अब इसको cut करते हैं तो देखें कितना yummy लग रहा है बलकुल भी oily नहीं है sandwich हो बहुत ही crispy है इसकी फिलिंग बहुत ही delicious है इसको हम सर्फ करेंगे अपने favorite sauce के साथ तो तर्यार है बहुत ही delicious से sandwich अगर आपको इसकी recipe पसंद आई तो इस video को like कीजएगा YouTube चैनल को ज़र से subscribe कर लीजएगा मिलते हैं नेक्स recipe में इंशालला, Allah Hafiz आपको झाइओान तो तो जिलिंग है यूवत है यूवत है